बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to our YouTube channel. आज की वीडियो educators jobs 2024 के रिलेटेड है। एनटीएस की जानिब से आज़ाद जम्मू कश्मीर में एजुकेटर्स की jobs जो हैं वो अनाउंस हो चुकी हैं। सबसे पहले तमाम कैंडिडेट से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको तमाम jobs, एडमिशन्स और स्कॉलरशिप्स की अपडेट जो मिलती रहे। इसके अलावा हमने स्टूडेंट्स के लिए online apply की सर्विसेज जो है वो भी स्टार्ट की हैं। आप घर बैठे कॉल या मैसेज के थ्रू हमसे अप्लाई करवा सकते हैं। online apply करवाने के लिए आप हमारे whatsapp नंबर 03186845766 पर हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। एनटीएस की जानिब से एजुकेटर्स की jobs 2024 की जो अनाउंसमेंट है वो हो चुकी है। jobs के लिए अप्लाई करने की लास्ट डेट 10 मई 2024 है। jobs की बात करें तो jobs जो है बेसिकली EST school teachers जो है उनके लिए अनाउंस की गई है, जिसका बेसिक पे स्केल 11 स्केल है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो 2979 पोस्ट जो है वो अनाउंस की गई हैं। jobs के लिए अप्लाई करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो कैंडिडेट की मैक्सिमम एज जो है वो 40 इयर्स होनी चाहिए। इसके अलावा एजुकेशन की बात करें तो elementary teacher basic scale 11 के लिए अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट का बीएस एजुकेशन होना चाहिए, या जिन कैंडिडेट्स का बीए बीएससी जो है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए बीएड जो है उनके पास होना कंपलसरी है। इसी तरह Elementary Teacher Science की बात करें तो बेसिक स्केल 11 है। अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट का बीएस एजुकेशन साइंस में होना चाहिए। और इसके अलावा ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जिनका बीएस या बीएससी कंप्लीट है इन नेचुरल साइंसेस और उनके पास बीएड की डिग्री जो है वो कंप्लीट है तो वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा Elementary Teacher कारी की जॉब के लिए जो है बीएस सेकंड डिवीजन होना चाहिए और शहादतुल आलिया की डिग्री जो है वो होनी चाहिए। और इसके अलावा कैंडिडेट के पास 2 ईयर सनद किरत जो है वो कंप्लीट होनी चाहिए। इसके अलावा Elementary Teacher Arabic के लिए जो है कैंडिडेट के शहादतुल आलमिया की डिग्री जो है वो कंप्लीट होनी चाहिए और एचईसी की तरफ से जो है वो रिकॉग्नाइज्ड होनी चाहिए, या कैंडिडेट का एमए या बीएस जो है वो अरेबिक में होना चाहिए। इसके अलावा Elementary Teacher PET basic scale 11 के लिए कैंडिडेट का बीए बीएससी होना चाहिए या 1 ईयर का जो है डिप्लोमा उसके साथ होना चाहिए, या इसके अलावा कैंडिडेट जिन्होंने ग्रेजुएशन किया हुआ है फिजिकल एजुकेशन में वो भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा Elementary Teacher Drawing के लिए कैंडिडेट का बीए बीएससी जो है वो कंप्लीट होना चाहिए और इसके साथ कैंडिडेट का ड्राइंग डिप्लोमा जो है 1 ईयर का वो होना चाहिए। या ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जिन्होंने बीए फाइन आर्ट्स में किया हुआ है तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। jobs के लिए अप्लाई करने के लिए अपने सबसे पहले एनटीएस की जो मेन वेबसाइट है इसे ओपन करेंगे। वेबसाइट ओपन करने के बाद इधर आपके सामने ऑप्शन शो हो रहा है ओपन एप्लीकेशंस का। ओपन एप्लीकेशंस के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद टॉप पे आपको ऑप्शन शो हो रहा है Elementary and Secondary Education Department Government of Azad Jammu Kashmir screening test. इसके सामने आपको ऑप्शन शो हो रहा है डिटेल्स का। डिटेल्स के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद इधर आपके सामने ऑप्शन शो हो रहा है to download advertisement click here. इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके आपके सामने एडवर्टाइजमेंट जो है वो शो हो जाएगी। सबसे पहले अपने एडवर्टाइजमेंट में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वो चेक कर लेना है। इसके अलावा हल्का वाइज सीट डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो भी आपको शो हो जाएगी। एडवर्टाइजमेंट जो है वो चेक करने के बाद इधर आपके सामने ऑप्शन शो हो रहा है for online application form click here. Click here के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक here के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद सबसे पहले अपने अकाउंट जो अपना वो क्रिएट करना है। सबसे पहले अपने सी एन आई सी नंबर जो अपना वो इंटर करना है। इसके बाद सी एन आई सी नंबर को आपने कंफर्म करना है। इसके बाद डिजायर्ड पोस्ट जो है आपने वो सिलेक्ट करनी है। इसके बाद अपने पासवर्ड जो है अपना वो इंटर करना है। पासवर्ड को कंफर्म करेंगे और साइन अप के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। अकाउंट जो है वो क्रिएट करने के बाद अपने अकाउंट को लॉगिन करना है। अकाउंट लॉगिन करने के लिए सबसे पहले अपने डिजायर्ड पोस्ट जो है अपनी वो सिलेक्ट करनी है। कौन सी पोस्ट के लिए आपने अप्लाई करना है वो आप सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद सी एन आई सी नंबर आपने इंटर करना है, पासवर्ड इंटर करेंगे और लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। अकाउंट जो है वो लॉगिन करने के बाद अपने टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री करना है और कंटिन्यू के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद अपने एप्लीकेशन फॉर्म जो है अपना वो फिलअप करना है। सबसे पहले अपने डिजायर्ड टेस्ट सिटी जो है अपना वो सिलेक्ट करेंगे। कौन से सिटी में आप टेस्ट के लिए अपीयर होना चाह रहे हैं अपने वो सिलेक्ट करना है। इसके बाद अपने नेम जो है अपना फुल नेम इंटर करेंगे। इसके बाद फादर नेम जो है अपने वो इंटर करना है। इसके बाद अपने जेंडर अपना सिलेक्ट करना है। इसके बाद रिलीजन आपने सिलेक्ट करना है। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ जो है आपने वो इंटर करनी है। सबसे पहले मंथ सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद डे सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद ईयर जो है आपने वो सिलेक्ट करना है। इसके बाद अपने मैरिटल स्टेटस जो है अपना वो सिलेक्ट करना है। अगर आप मैरिड हैं तो येस के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, अदरवाइज नो के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद ईमेल एड्रेस जो है आपने वो इंटर करना है। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट ऑफ डोमिसाइल जो है आपने वो सिलेक्ट करना है। इसके बाद हल्का जो है आपने वो सिलेक्ट करना है। इसके बाद पोस्टल सिटी का नेम जो है आपने वो इंटर करना है। इसके बाद पोस्टल एड्रेस जो है आपने वो इंटर करना है। इसके बाद अपने मोबाइल फोन नंबर जो है आपने वो इंटर करना है। इसके बाद रेजिडेंस फोन नंबर जो है आपने वो इंटर करना है। इसके बाद अगर आप डिसेबल हैं तो आपने येस के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, अदरवाइज नो के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपने फोटोग्राफ जो है अपनी वो अपलोड करनी है, ब्लू बैकग्राउंड में पिक्चर अपलोड करेंगे। इसके बाद नीचे अपने अकेडमिक इन्फॉर्मेशन जो है अपनी वो इंटर करनी है। सबसे पहले मैट्रिक की इन्फॉर्मेशन जो है अपने वो इंटर करनी है। सबसे पहले अपने डिग्री का नेम जो है वो सिलेक्ट करेंगे, मैट्रिक किया या ओ लेवल किया है आपने ये सिलेक्ट करना है। इसके बाद मेजर सब्जेक्ट्स का नेम जो है आपने वो इंटर करना है। इसके बाद ईयर ऑफ पासिंग आपने सिलेक्ट करना है। इसके बाद टोटल मार्क्स इंटर करेंगे। इसके बाद आपने ऑब्टेन्ड मार्क्स जो है आपने वो इंटर करने हैं। बोर्ड का नेम जो है आपने वो इंटर करना है, कौन से बोर्ड से मैट्रिक आपने कंप्लीट किया है। इसके बाद इसी तरह अपने एफएससी की इन्फॉर्मेशन जो आपने वो इंटर करनी है। सबसे पहले डिग्री सिलेक्ट करेंगे, एफएससी की है, ए लेवल की है, डिप्लोमा इन एसोसिएट इंजीनियरिंग की है, आई कॉम की है, डी कॉम की है, आपने ये सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद मेजर सब्जेक्ट्स के नेम जो है आपने वो इंटर करने हैं। इसके बाद ईयर ऑफ पासिंग आपने इधर सेलेक्ट करना है। इसके बाद टोटल मार्क्स इंटर करेंगे, ऑब्टेन्ड मार्क्स जो है आपने वो इंटर करने हैं, कौन से बोर्ड से एफएससी कंप्लीट की है उस बोर्ड का नेम आपने इंटर करना है। इसके बाद आपने बीए बीएससी की इन्फॉर्मेशन जो अपनी वो इंटर करनी है। इनकेस आपने बीएस किया हुआ तो बैचलर मास्टर 16 इयर्स की एजुकेशन जो है आपने वो फिलअप करनी है। इसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। इसके बाद आपने बीएड की इन्फॉर्मेशन जो है आपने वो इंटर करनी है। अगर आपने एमएड किया हुआ है तो एमएड की इन्फॉर्मेशन जो है आपने वो इंटर करनी है। इन केस आपने बीएस एजुकेशन जो है वो कंप्लीट किया हुआ तो आपने उसकी इन्फॉर्मेशन जो है वो इंटर करनी है। बीएस एजुकेशन साइंस सब्जेक्ट्स के साथ किया है आपने उसकी इन्फॉर्मेशन जो है वो इंटर करेंगे। और अगर आप करंटली गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो आपने येस के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, अदरवाइज नो के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करेंगे।
और सबमिट के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। सबमिट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो भी शो हो जाएगा। नीचे आपको फ़ी वोचर जो है वो भी शो हो जाएगा, जो कि आप ऑनलाइन इजी पैसा, जैज़ कैश या किसी भी मोबाइल बैंकिंग की ऐप के थ्रू जो है वो पे कर सकते हैं। फीस जो है वो पे करने के बाद आपकी एप्लीकेशन जो है वो सबमिट हो जाएगी। Thanks for watching. For more information kindly subscribe our channel.